प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? अच्छा ये बताइए, आप में से कलर्स किस किस को अच्छे लगते हैं? सभी को बहुत अच्छे लगते हैं। ड्राइंग करना, कलरिंग करना सबको बहुत पसंद है है ना? अच्छा आपने कभी सोचा है कलर्स को किसने बनाया होगा? अच्छा ये बताइए कि आपने कलर्स को देखा कहाँ कहाँ है? फूलों में देखा है, फलों में, सब्जियों में, इंद्रधनुष में और हमारे आसपास की सभी चीज़ों में कोई ना कोई कलर है। लेकिन क्या आपको पता है, शुरू में सारे कलर्स नहीं थे। नेचर ने पहले कुछ ही कलर्स को बनाया था। तो कौन कौन से कलर्स थे वो? चलिए एक कहानी पढ़ते हैं। हमारी कहानी का नाम है Teen dost. बात पुरानी है, तब बस तीन ही रंग थे, लाल, पीला और नीला। तो कितने रंग थे पहले? सिर्फ तीन रंग। नेचर यानी कि प्रकृति ने सिर्फ तीन ही रंगों को बनाया था, लाल, पीला और नीला। लाल रहता था हर लजीज वस्तु में। लजीज मतलब एकदम जो मीठी होती है, बहुत ही टेस्टी होती है, जैसे टमाटर, सेब, चेरी और आलू बुखारे। तो लाल रंग किस किस को मिला था? टमाटर को, सेब को, चेरी को और आलू बुखारे को। और पीले ने बनाया था सूरज को चमकदार, जो मुस्कुरा कर देता था रोशनी लगातार। तो सूरज को चमकदार कौन से रंग ने बनाया? पीले रंग ने। और आसमान भी नीला था और समुंदर भी, पेड़ों से टपकती बारिश भी नीली ही थी। तो आसमान का रंग कैसा था? नीला। समुंदर का रंग भी नीला और जो पेड़ों से बारिश टपकती थी वो भी नीले ही रंग की थी। तो पहले तो सिर्फ तीन ही रंग थे। फिर क्या हुआ? तीनों पक्के दोस्त थे। एक दिन उन्होंने कहा, हमें और दोस्त चाहिए, चलो नए दोस्त बनाएं। और वे निकल पड़े दोस्तों की तलाश में। और देखो क्या हुआ, लाल और पीला साथ चले तो एक नया दोस्त मिला, नारंगी। तो जब लाल और पीला एक साथ चले तो एक नया दोस्त मिल गया, एक नया रंग बन गया, कौन सा? नारंगी। फिर पीले और नीले ने हाथ मिलाया तो एक नया दोस्त मिला, हरा। अब पीला और नीला मिले तो कौन सा रंग बन गया? हरा बन गया। और लाल और नीले के पास आते ही एक नया दोस्त मिला, बैंगनी। लाल और नीला मिले तो बैंगनी रंग बन गया। और इस तरह उन्होंने दुनिया को बना दिया दोस्ताना और रंगीन। दोस्ताना मतलब सारी दुनिया में अच्छे अच्छे दोस्त बनने लग गए और सारी दुनिया रंगीन हो गई, कलरफुल हो गई, जैसा कि हम अपने आसपास की दुनिया को देखते हैं। तो ये कहानी लिखी है इंदु हरि कुमार जी ने। चलिए अब आते हैं इसके अभ्यास पर। बातचीत के लिए पहला है, क्या रंगों की तरह आप भी अपने मित्रों के साथ मिलजुल कर रहते हैं? तो देखिए, हमने अभी कहानी में पढ़ा, सारे रंग ही मिलजुल कर रहते हैं, तो क्या आप भी अपने दोस्तों के साथ मिलकर रहते हैं? हाँ। आप अपने रूठे मित्रों को कैसे मनाते हैं? उनको चॉकलेट देकर, कोई गिफ्ट देकर, है ना? क्या आसमान हमेशा नीला दिखाई देता है? क्या सूरज हमेशा पीला होता है? क्या पत्ते हमेशा हरे होते हैं? अपने अनुभवों के आधार पर बताइए। तो आप बताइए, क्या आपको आसमान हमेशा नीला दिखाई देता है? नहीं, रात को तो काला हो जाता है और कभी-कभी जब बादल रुई जैसे होते हैं तो हमें आसमान सफ़ेद भी दिखता है। और सूरज क्या हमेशा पीला होता है? नहीं, जब सुबह-सुबह सूरज निकलता है तो हमें नारंगी दिखाई देता है और दिन में पीला हो जाता है, और शाम को जब छिपता है तब भी नारंगी हो जाता है। और पत्ते क्या हमेशा हरे होते हैं? पत्ते हरे होते हैं, लेकिन जब वो सूख जाते हैं और पेड़ों से नीचे गिर जाते हैं तो वो पीले हो जाते हैं। अब बताइए, आप नए मित्र कैसे बनाते हैं? मान लीजिए आप किसी नई जगह पर गए हैं, आपका कोई मित्र नहीं है, तो आप नए मित्र कैसे बनाएंगे? ये आप अपनी क्लास में बताएंगे। अब है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। कहानी में आए रंगों के नाम लिखिए। तो कौन-कौन से रंग थे? लाल, पीला, नीला। फिर कौन से बने? नारंगी, हरा, बैंगनी। अब है वाक्य पूरा करें। तीनों रंग पक्के दोस्त थे, फिर भी उन्होंने नए दोस्त बनाए, क्योंकि क्योंकि वो दुनिया को रंगीन बनाना चाहते थे, सबके साथ मिलजुल कर रहना चाहते थे, है ना। अब है विद्यालय में नारंगी, हरी और बैंगनी रंग की वस्तुओं को खोजिए और उनके नाम भी लिखिए। तो अपने स्कूल में आप इन सभी कलर्स की चीज़ों को ढूंढेंगे और उनका नाम लिखेंगे। यहाँ लिखेंगे आप नारंगी वस्तु, यहाँ हरी और यहाँ बैंगनी। ये आपको खुद से करना है क्योंकि आपके स्कूल में आपको चीज़ें ढूंढनी है। अब आइए कुछ बनाएं। मेज़ पर अखबार बिछा दीजिए। अलग-अलग ग्लास या कप में तीन रंगों को पानी में घोलिए, लाल, पीला और नीला। तो हम एक ग्लास लेंगे, उसमें तीनों रंगों को मिला देंगे। ड्रॉपर की सहायता से रंग की बूंदों को अखबार पर छिड़किए। अलग-अलग रंगों की बूंदों को एक दूसरे के ऊपर और आसपास छिड़किए तथा नए रंग बनाइए। आप रंग की बूंदों से डिज़ाइन भी बना सकते हैं, जैसे ये लड़की बना रही है। सभी रंगों को मिलाकर देखिए कौन सा रंग बना। तो जब आप सभी रंगों को मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा ये आप बताएंगे। अब है शब्दों का खेल। रंगों के नाम लिखिए। आ की मात्रा वाले रंग, आ किस किस में आता है? लाल, काला, हरा। और बिना आ की मात्रा वाले नीला, पीला, नारंगी। उसके बाद चित्रकारी और लेखन। अपनी पसंद के रंग के बारे में सोचिए, वह रंग आपको किन वस्तुओं की याद दिलाता है, उसका आपको यहाँ पर चित्र बनाना है और वाक्य भी लिखने हैं। जिस भी रंग को आप याद करेंगे उसी रंग की चीज़ों को भी याद करेंगे और उनसे आप यहाँ पर वाक्य भी बनाएंगे।
उसके बाद है प्रकृति के रंग। प्रकृति मतलब नेचर, हमारे जो आसपास है ना, पेड़ पौधे, जीव जंतु, और जिसने भी इन सारी चीज़ों को बनाया है उसको हम प्रकृति कहते हैं। तो प्रकृति में बहुत सारे रंग हैं, कौन-कौन से हैं चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो ये हरा रंग है जो पेड़ों में होता है, केले में पीला रंग है। ये देखो कैटरपिलर, इसमें हरा रंग है, गुलाब में लाल रंग है, मिट्टी का रंग भूरा है। और ये केंचुआ है, ये भी भूरे रंग का है, है ना। घास है वो हरे रंग की है। तो आप भी अपने आसपास अपने नेचर में अलग-अलग चीज़ों को देखेंगे और उनके रंगों को पहचानेंगे।